No data is clean but most of them is useful. आपने ये कोट तो सुना ही होगा। अगर आप एक ट्रेडर हो या आप एक इन्वेस्टर हो, आपको डेटा एनालाइज करना आना चाहिए। और वो डेटा एनालाइज आप कहाँ से कर सकते हो, उस टूल का नाम है option chain. आप option chain देख करके पता लगा सकते हो कि कौन सा वो स्ट्राइक प्राइसेस है जिसपे रेसिस्टेंस बिल्ड हो रहा है या सपोर्ट बिल्ड हो रहा है, कौन सा वो स्ट्राइक प्राइसेस है जिसपे कॉल राइटर्स हैं वो बैठे हुए हैं, या कौन सा वो स्ट्राइक प्राइसेस है जिसपे पुट राइटर्स हैं वो बैठे हुए हैं। तो ये option chain का डेटा जो है वो एनालिसिस कैसे किया जाता है, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सेंसिबुल ओपन कर लेना है। मैं आपको ये सेंसिबुल में ही क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे फ्री टूल्स हैं, जैसे ये हो गया option chain nse, ये फ्री टूल्स हैं जो हर मिनट्स अपडेट नहीं होते हैं। ये आपका 10 से 15 मिनट में एक बार अपडेट होता है क्योंकि ये फ्री होते हैं। बट सेंसिबुल साइट जो है वो पेड है, बट कुछ ब्रोकर्स के लिए ये पेड नहीं है। और यहाँ जो option chain डेटा होते हैं वो हर तीन सेकेंड के बाद अपडेट होते रहते हैं, इसलिए आपको क्या है यहाँ पर रियल टाइम डेटा प्रोवाइड किए जाते हैं। और भी बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं जैसे आई चार्ट्स, जैसे क्वांट्स ऐप, तो ऐसे बहुत सारे पेड वेबसाइट्स हैं जिनका आप यूज करके option chain डेटा देख सकते हो। बट सेंसिबुल जो है उसका जो टूल है वो आप फ्री में यूज कर सकते हो, फ्री में एक्सेस कर सकते हो, क्योंकि आपके पास Zerodha, Upstox, Angel One ये सब में से किसी में एक Demat Account होगा, इसलिए आप इसे फ्री में यूज कर सकते हो। और मैंने कोई सेंसिबुल से पैसे नहीं दिए हैं इसको प्रमोट करने के लिए, मैं बस आपको बताना चाहता हूँ कि option chain डेटा कितना इंपॉर्टेंट होता है और option chain डेटा आप कैसे एनालाइज कर सकते हो अपने ट्रेडिंग को सिंपल करने के लिए। तो आपको क्या करना है, आपको सेंसिबुल में लॉग इन कर लेना है। उसके बाद आपका होम पेज ऐसे खुल जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एनालाइज के ऑप्शंस में आना है और यहाँ पर आपको option chain जो है पहला वाला उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका कुछ ऐसा खुल जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर जो है सर्च है, यहाँ पे निफ्टी है। यहाँ पर आप चाहते हो कि निफ्टी बैंक का ऐसे एनालिसिस करूँ तो निफ्टी बैंक का भी एनालिसिस कर सकते हो। क्या करना होगा उसके लिए, मुझे यहाँ पे क्लिक करना होगा, यहाँ पे बैंक निफ्टी सेलेक्ट करना होगा, तो यहाँ बैंक निफ्टी का आ जाएगा। अगर आप चाहते हो कि फिन निफ्टी का करना है तो फिन निफ्टी का भी आ जाएगा, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि कोई स्टॉक्स का करें तो आप यहाँ पे कोई भी स्टॉक्स लिख सकते हो, जैसे रिलायंस हो गया, तो इसका भी option chain analysis कर सकते हो आप यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पर आप सर्च कर सकते हो कोई भी इंडाइसेस या फिर कोई भी स्टॉक। यहाँ पर क्या है, एक्सपायरी है, इसका मतलब है कि कौन सा एक्सपायरी आप एनालाइज करना चाहते हो, कौन सा एक्सपायरी में ट्रेड करना चाहते हो, तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हो। तो अभी मैं क्या करूँगा, अभी मैं सेलेक्ट करूँगा एट फरवरी का एक्सपायरी। निफ्टी का जो एक्सपायरी होगा वो एट फरवरी को होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर आईवी दिखेगा, ठीक है, नाइनटीन पॉइंट एट है, प्लस टू आज बढ़ा है, ठीक है, ये आपको आईवी दिखेगा, इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। उसके बाद यहाँ पर है इंडिया विक्स, इंडिया विक्स भी दिखेगा यहाँ पे आपको, इसके बारे में भी मैं बाद में बताऊंगा आपको। तो चलिए मैं आपको अब बताता हूँ कि ये टूल आपको यूज कैसे करना है, ठीक है। तो पहला ये जो कॉलम है स्ट्राइक का है, यहाँ पर आपको स्ट्राइक प्राइसेस दिख जाएंगे। जैसे अभी निफ्टी चल रहा है ट्वेंटी वन एट फिफ्टी के पास, तो यहाँ पर देखो आपको यहाँ पर ज़्यादा कलर में हाईलाइटेड दिखा रहा है, यहाँ पर twenty one thousand eight fifty strike prices, मतलब यहाँ पर अभी मार्केट चल रहा है।
यहाँ पर आपको 50 का डिफरेंस दिखेगा, ठीक है, 800, 750, 700, 900, 950, 22,000, मतलब यहाँ पे 50 का डिफरेंस दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे दिखेगा कॉल और यहाँ पे दिखेगा आपको पुट। तो अगर आप ऑप्शन बायर हो तब आपको ये चार्ट कैसे देखना है, अगर आप एक ऑप्शन सेलर हो तब आपको ये चार्ट कैसे देखना है, ये डिफरेंट हो सकता है। अगर आप एक ऑप्शन बायर हो तब मैं बताता हूँ आपको ये चार्ट कैसे देखना है। तो अगर आप एक ऑप्शन बायर हो तो आपको ध्यान देना है कॉल साइड में ये जो है, ये वाइट कलर वाले जितने भी हैं इन पे ध्यान देना है, इन पे मत ध्यान देना, ये जो येलो में है इन पे ध्यान मत देना। वैसे ही पुट साइड में आपको क्या करना है, ये येलो वाले पे ध्यान नहीं देना, आपको यहाँ पर वाइट वाले पे ध्यान देना है, ठीक है। येलो जो है उसको आपको इग्नोर करके चलना है अभी के लिए। अगर आप एक ऑप्शन बायर हो तो, तो आपको कॉल साइड जो है वो आपका रेसिस्टेंस हो जाएगा। जैसे ये हो गया, ये आपका रेसिस्टेंस है, ये आपका रेसिस्टेंस है, ये आपका रेसिस्टेंस है। तो आपका मार्केट चल रहा है यहाँ पे 21,850, तो 21,900 का अगर कॉल राइटर्स ज़्यादा होंगे इसका मतलब है रेसिस्टेंस बढ़ रहा है। 21,950 का अगर कॉल राइटर ज़्यादा है तो आपका रेसिस्टेंस बढ़ रहा है। वैसे ही पुट साइड में होगा क्या कि अगर मार्केट चल रहा है 21,850, अगर 800 पे ज़्यादा पुट राइटर्स है मतलब सपोर्ट अच्छा है, अगर ज़्यादा पुट राइटर्स 750 पे है मतलब सपोर्ट अच्छा है। अगर यहाँ पे पुट राइटर्स कम है या हट रहे हैं इसका मतलब है कि सपोर्ट है वो कमज़ोर हो रहा है। अब आपको क्या ध्यान देना है, आपको ओवाई चेंज पे ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। आपको ओवाई पे भी ध्यान देना है, लेकिन सबसे ज़्यादा ध्यान देना है आपको ओवाई चेंज पे। ये आपको परसेंटेज में दिखेगा। अब मैं आपको एक सिनेरियो बताता हूँ। जैसे अभी मार्केट 21,850 पे चल रहा है, इसका जो टोटल ओआई है वो है 24.4 लैक्स, ठीक है। ओआई चेंज जो है वो 63% हुआ है 21,850 पे। आगे वाले स्ट्राइक प्राइसेस पे 11%, 17%, मतलब 11% बढ़े हैं, 17% बढ़े हैं, ठीक है। आपको ये याद रखना है, ये रेसिस्टेंस हो गए। अब मुझे इससे कंपेयर करना है सपोर्ट को, ठीक है। 21,850 पे देखो 120% है ओआई चेंज, मतलब यहाँ पर 63% है, यहाँ पर 120% है सेम स्ट्राइक प्राइस पे। मतलब अगर मार्केट 21,850 पे आता है तो बहुत बढ़िया सपोर्ट है यहाँ पर। फिर आप देख सकते हो 21,800 पे भी 122%, मतलब 800 पे भी बहुत बढ़िया सपोर्ट है। इसका मतलब है कि मार्केट के नीचे जाने के चांसेस बहुत कम हैं। अगर ये पुट राइटर्स हटने लगेंगे, अगर मान लो यहाँ पर 120 से 110 हो गए, 100 हो गए, जैसे अगर मान लो कॉल राइटर्स अगर बढ़ने लगेंगे, जैसे यहाँ पे 50%, 60%, 70% ऐसे इंक्रीज होने लगेंगे, तब क्या है रेसिस्टेंस ज़्यादा बिल्ड होगा। और यहाँ पे अगर पुट राइटर्स बढ़ने लगेंगे इसका मतलब है कि सपोर्ट ज़्यादा बिल्ड होगा। और यहाँ पे अगर सपोर्ट कम होने लगेंगे इसका मतलब क्या है कि मार्केट नीचे जाने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि रेसिस्टेंस बढ़ रहा है और सपोर्ट कम हो रहा है।
वैसे ही यहाँ पर अगर कॉल साइड के परसेंटेज कम होने लगेंगे और पुट साइड के परसेंटेज बढ़ने लगेंगे, इसका मतलब है कि मार्केट बुलिश है और मार्केट ऊपर जा सकता है। अब जैसे मैंने यहाँ पे डेटा को एनालाइज कर लिया तो 21,800 पे अच्छा सपोर्ट है, 21,850 पे अच्छा सपोर्ट है, थोड़ा सा रेसिस्टेंस भी है यहाँ पर, लेकिन आगे जो है वो रेसिस्टेंस उतना ज़्यादा नहीं है। इसका मतलब क्या है कि मैं यहाँ पर क्या है कॉल साइड जा सकता हूँ। यहाँ पर अगर मार्केट चल रहा है 21,850 के आसपास, इसका मतलब है कि मैं यहाँ पर कॉल साइड जा सकता हूँ। यहाँ पर क्या है, पुट साइड जाने के चांसेस बहुत कम है। मेरे को डेटा नहीं बता रहा है कि यहाँ पर मार्केट नीचे जा सकता है, मार्केट क्या है ऊपर जा सकता है, मुझे यहाँ पर डेटा बता रहा है। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर बाइंग साइड का ट्रेड लेने की कोशिश करूँगा। अगर मेरा इंडिकेटर या फिर मेरा कोई स्ट्रेटजी है वो अगर मुझे बोल रहा है कि यहाँ पर बाइंग साइड आपको जाना चाहिए, तो मेरे को क्या है ज़्यादा कॉन्फिडेंस लगेगा, क्योंकि यहाँ पर मेरा जो डेटा है वो भी सपोर्टिव है, मेरा जो इंडिकेटर है वो भी बाई कह रहा है। तो यहाँ पर मैं बाइंग साइड जा सकता हूँ। जैसे यहाँ पर देखो इंडिकेटर ने मुझे यहाँ पे बाई दिया इस कैंडल पे, यहाँ पर मैं बाइंग साइड जा सकता हूँ। स्टॉप लॉस मेरा क्या होना चाहिए, एटीआर की मदद से होना चाहिए। अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना नहीं आता है तो मैंने वीडियो बना रखा है, आप स्टॉप लॉस लगाना सीख सकते हो वहाँ से। तो ऐसे आप डेटा को एनालाइज कर सकते हो निफ्टी में, ठीक है। अगर आप बैंक निफ्टी में चाहते हो तो यहाँ पे सर्च करो बैंक निफ्टी, और वैसे ही बैंक निफ्टी में भी चूज कर सकते हो आप कि 45,600 पे भी मार्केट चल रहा है। यहाँ पर देखो आप 45,600 पे 671%, मतलब रेसिस्टेंस बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। 391% मतलब 45,700 पे भी रेसिस्टेंस अच्छा है। यहाँ पे सपोर्ट देखो आप 45,600 पे सपोर्ट 121%, मतलब आप डिफरेंस देख सकते हो। मतलब क्या है, निफ्टी बुलिश है बट बैंक निफ्टी क्या है, बियरिश है। तो अगर बैंक निफ्टी सपोर्ट नहीं कर रहा है निफ्टी का, तो निफ्टी के भी चांसेस ज़्यादा नहीं होंगे ऊपर जाने के। मतलब निफ्टी 50-60 पॉइंट ऊपर जा सकता है, लेकिन ज़्यादा बुलिश नहीं हो सकता क्योंकि बैंक निफ्टी उसको सपोर्ट नहीं करेगा। और बैंक निफ्टी एक बहुत बढ़िया कंपोनेंट है निफ्टी के लिए। अगर निफ्टी को चलना है तो बैंक निफ्टी को भी चलना होगा, बट बैंक निफ्टी में क्या है, यहाँ पर रेसिस्टेंस ज़्यादा बिल्ड हो रहे हैं और यहाँ पे सपोर्ट कम बिल्ड हो रहे हैं, मतलब बैंक निफ्टी के गिरने के चांसेस ज़्यादा हैं। अगर आप पी साइड का ट्रेड लेना चाहते हो तो बैंक निफ्टी आपके लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगी। जैसे मैं यहाँ पे चार्ट भी लगा करके देखता हूँ, यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी क्या कर रहा है देखते हैं हम। देखो बैंक निफ्टी क्या है, लोअर लो बना रहा है, मतलब अगर आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिलेगी तो आप यहाँ पे सेलिंग साइड जा सकते हो। यहाँ पे निफ्टी बुलिश है बट बैंक निफ्टी बियरिश है। तो आप ऐसे nifty, bank nifty, fin nifty या फिर कोई स्टॉक्स में ऐसे option chain को देख सकते हो और डेटा को एनालाइज कर सकते हो और डेटा को अपने ट्रेडिंग के लिए यूज कर सकते हो। एक और चीज़ मैं यहाँ पे आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये जो टेन परसेंट माइनस है, ये जो फोर पॉइंट सिक्स परसेंट माइनस है, ये क्या है? ये जो है, ये है कि कॉल राइटर यहाँ से पूरी तरह से हट चुके हैं और यहाँ पे देखो बाईस हज़ार के भी स्ट्राइक प्राइसेस पे कॉल राइटर्स हट रहे हैं। इसका मतलब क्या है, मार्केट बुलिश होने वाला है और जो ट्रेडर्स हैं वो चाह रहे हैं कि बाईस हज़ार तक मार्केट जाए, इसलिए ट्वेंटी टू थाउजेंड के जो स्ट्राइक प्राइसेस वाले कॉल राइटर्स हैं वो हट रहे हैं यहाँ पे।
अगर बैंक निफ्टी ने निफ्टी को सपोर्ट दे दिया तो निफ्टी बहुत ही अच्छा कर सकता है यहाँ पे, क्योंकि इसका डेटा जो है वो पॉजिटिव है। तो ऐसे आप option chain डेटा को एनालाइज कर सकते हो। अगर आप एक निफ्टी ट्रेडर हो, अगर आप एक बैंक निफ्टी ट्रेडर हो तो आप डेटा को ऐसे एनालाइज कर सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। Thank you so much guys.